आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने सवाल है, सिद्ध कीजिए उस वृत्त का समीकरण जो x अक्ष और रेखा चार एक्स ऋण तीन वाई धन चार को स्पर्श करता है। इसका केंद्र तृतीय चतुर्थांश में स्थित है और x ऋण y बराबर एक पर स्थित है। तो हमें बताना है कि जो समीकरण है, ये जो लिखा हुआ है, ये हमको सिद्ध करना है। तो इसको सिद्ध करने का तरीका क्या है? जो हमने चित्र बना के रखा हुआ है, इसमें हमने एक हमने वृत्त बना के रखा हुआ है जो कि हमारा तृतीय चतुर्थांश में है। यहाँ पर हमें वृत्त के केंद्र से मतलब है, क्योंकि सवाल हमसे कह रहा कि उसका केंद्र तृतीय चतुर्थांश में है। तृतीय चतुर्थांश में है तो इसका मतलब उसके जो निर्देशांक होंगे वो ऋणात्मक एच कॉमा ऋणात्मक के होंगे। सवाल हमसे कह रहा है कि वो एक्स अक्ष को स्पर्श करता है। जब सवाल हमारा कह रहा है कि जो हमारा वृत्त है वो एक्स अक्ष को स्पर्श करता है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो दूरी हमारी हो गई, अगर इसके केंद्र के निर्देशांक को हम सी मान लें और जो वहाँ पे स्पर्श कर रहा है उसको ए मान लें, तो सी ए की दूरी कितनी हो गई, सी ए की दूरी तो हमारी के होगी और यही के हमारी क्या होगी, यही हमारी त्रिज्या होगी। तो यानी कि इस प्रकार से जो हमारा वृत्त का हम समीकरण लिख सकते हैं, जब हमें त्रिज्या दी हो, त्रिज्या का मान के है, और जब हमको केंद्र दिया हो, तो ऐसे में जो हमारा वृत्त का समीकरण होता है ये हमारा बन जाएगा x धन h का पूर्ण वर्ग धन y धन k का पूर्ण वर्ग बराबर k का वर्ग। यहाँ पे x ऋण h क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पे हमने जो निर्देशांक माने हैं वो हमने ऋणात्मक मान के रखे हैं, इसलिए यहाँ पे x ऋण h की जगह x धन h आया है। तो हम क्या करेंगे, इसको हमें आगे हल कर देना है। अब सवाल हमसे कह रहा है कि एक कोई रेखा है चार एक्स ऋण तीन वाई धन चार बराबर शून्य, जो हमारा वृत्त है वो इस रेखा को भी स्पर्श कर रहा है। तो वृत्त अगर इस रेखा को स्पर्श करेगा तो इसका मतलब क्या हुआ, केंद्र से इस रेखा पे डाला गया लंब, केंद्र सी से इस रेखा पे डाला गया लंब, ये क्या होगा, ये हमारा बराबर होगा त्रिज्या के। तो केंद्र से, केंद्र हमारा क्या है, ऋणात्मक एच कॉमा ऋणात्मक के, इससे इस रेखा पे हम लंब डाल देंगे। जब हम लंब डालेंगे तो लंब का सूत्र क्या आएगा, चार एच ऋणात्मक ऋणात्मक तीन ऋणात्मक के धन चार बटे वर्गमूल चार का वर्ग धन तीन का वर्ग। तो ये हमारे किसके बराबर होगा, ये त्रिज्या के बराबर होगा, और त्रिज्या हमारी कितनी है, त्रिज्या हमारी के है। तो इस प्रकार हम इसको हल करेंगे, तो इसको हम हल करेंगे तो यहाँ पे ऋणात्मक चार एच धनात्मक तीन के धन चार बराबर हल करने पे पाँच के आ जाएगा। इसको हमें आगे हल करना है, तो आगे हम हल करेंगे तो आएगा ऋणात्मक चार एच ऋणात्मक दो के धन चार बराबर शून्य। तो इस प्रकार से हम इसको हल करेंगे। तो यहाँ पे ऋणात्मक दो से भाग करने पे जो समीकरण बनेगा वो बनेगा दो एच धन के ऋण दो बराबर शून्य। तो इस प्रकार से ये हमारा एच और के में एक समीकरण आ जाएगा। अब सवाल हमसे आगे क्या कह रहा, सवाल हमसे आगे कह रहा कि जो हमारा वृत्त है, इस वृत्त का केंद्र केंद्र हमारा क्या है? केंद्र हमारा ऋणात्मक एच कॉमा ऋणात्मक के, ये केंद्र जो है ये एक रेखा x ऋण y बराबर एक पर स्थित है। तो इसको स्थित करा के संतुष्ट कराते हैं। संतुष्ट कराएँगे तो आएगा ऋणात्मक h धनात्मक k बराबर एक। तो इस प्रकार से ये हमारा एक रेखा का समीकरण आ जाएगा। इसको आगे हल करेंगे तो आगे हल करेंगे ऊपर जैसे कि हमारा एक समीकरण दिया हुआ है दो एच धन के बराबर दो। हम इन दोनों समीकरणों को आपस में घटा सकते हैं। इन दोनों को आपस में घटाएँगे तो दो एच में एक एच हमारा घटेगा तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा तीन एच बराबर दो ऋण एक एक, तो यहाँ से हमारा एच का मान हमारा एक बटे तीन आ जाएगा। एच का मान हमारा एक बटे तीन आ गया। इस मान को किसी भी एक समीकरण में रख देते हैं। इस समीकरण में रखेंगे तो h का मान ऋणात्मक का एक बटे तीन धनात्मक का k बराबर एक, जिसको हल करने पे यहाँ पे जो हमारा k का मान आएगा तो k का मान यहाँ पे एक धन एक बटे तीन आएगा, जिसका मान हमारा हो जाएगा चार बटे तीन। तो k का मान हमारा चार बटे तीन आ गया और h का मान हमारा एक बटे तीन आ गया। तो इस प्रकार से जो हमने समीकरण लिखा हुआ था उस समीकरण को दोबारा लिखेंगे, जो कि था हमारा h x धन h का वर्ग धन y धन k का वर्ग बराबर k का वर्ग। ये हमारा समीकरण था। यहाँ पे सभी मानों को रख देंगे और हमारा उत्तर आ जाएगा। रख देते हैं x धन एक बटे तीन का वर्ग धन y धन चार बटे तीन का वर्ग बराबर k का वर्ग यानी सोलह बटे नौ। इसको हमें हल कर देना है। तो इसको जब हम हल करेंगे तो इसको हल कर देते हैं x का वर्ग धन एक बटे दो, एक बटे नौ धन दो एक्स बटे तीन धन y का वर्ग धन सोलह बटे नौ धन आठ वाई बटे तीन ऋणात्मक सोलह बटे नौ बराबर शून्य। अब यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे तो एलसीएम हमारा आएगा नौ। तो इस पूरे समीकरण को हल करने पे जो हमारा उत्तर आएगा वो आएगा नौ एक्स का वर्ग धन वाई का वर्ग धन छः एक्स धन चौबीस वाई धन एक बराबर शून्य। तो इस प्रकार से ये हमारा क्या होगा, ये हमारा उत्तर होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।